देश और दुनिया की ताजा तरीन खबरों को सबसे पहले देखने के लिए हमारे khabar7cnews channel को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, जुगल किशोर के साथ khabar7cnews channel में आपका स्वागत है।
बहराइच चौथे चरण के चुनाव खत्म होने के बाद पाँचवें चरण में यूपी की चौदह सीटों के लिए चुनावी बिगुल फूंकते हुए बहराइच मे पीएम मोदी ने रैली को संबोधित किया। मंगलवार को उन्होंने विपक्ष पर हमला बोलते हुए कहा कि देश में जब सरकार मजबूत ढीली ढाली होती है तो ग्यारह महीने या एक साल या दो साल में प्रधानमंत्री बदल जाते हैं और देश का विकास होता ही नहीं। जनता से सवाल करते हुए उन्होंने कहा कि आप ऐसी सरकार बनाना चाहेंगे क्या सपा?
करने के लिए हम सब के बीच में बहराइच की इस ऐतिहासिक भूमि पर उपस्थित हुए हैं। मैं इस कमिश्नरी के आप सभी मतदाता भाइयों बहनों की ओर से देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का हृदय से स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। भाइयों बहनों, आज पूरे देश के अंदर उत्तर हो या दक्षिण, पूरब हो या पश्चिम, जवान हो या बुजुर्ग, महिला हो या पुरुष, पूरे देश के अंदर हर एक मन में एक उत्साह है, एक उमंग है, एक तमन्ना है और तमन्ना है फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार मोदी सरकार और मोदी सरकार को लेकर के जो आम जनता ने इसे एक आंदोलन बनाया है, एक अभियान बनाया है, जनता आगे चल रही है और उस अभियान के साथ कमल का चुनाव चिन्ह और मोदी जी को ध्यान में रख करके जब देश का हर मतदाता संकल्पित हो, इस अवसर पर जब ये सौभाग्य इस देवीपाटन कमिश्नरी के अंदर यहाँ की चार लोकसभा सीटें बहराइच, केसरगंज, गोंडा और श्रावस्ती, इन चार संसदीय सीटों के मतदाताओं को आदरणीय प्रधानमंत्री जी का मार्गदर्शन मिल रहा है। मैं आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी का एक बार फिर से हृदय से स्वागत और अभिनंदन करता हूँ और उन्हें सादर आमंत्रित करता हूँ कि यहाँ के जागरूक मतदाताओं को अपना योग्य मार्गदर्शन प्रदान करने की कृपा करें आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी।
भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। सब लोगन का राम राम। सब जने भले हो। महाराजा सुहेलदेव की धरती को मैं नमन करता हूं। यहां बहराइच के अलावा गोंडा, श्रावस्ती, केसरगंज सही कर भाइयों बहनों, सपा बसपा ने एक दूसरे के खिलाफ राजनीति की है। आज सुपड़ा साफ होने के डर से भले ही साथ आ गए हो, लेकिन ये स्वार्थ का साथ है। ऐसे ही साथ के लिए रहीम दास जी कह गए हैं, कह रहीम कैसे निभे बैर कैर के संग, कहा रहीम कैसे निभे बैर कैर के संग। साथियों, कुछ हफ्तों के लिए ही सही, अगर आज बैर और कैर साथ आए हैं तो इनका टूटना भी तय है। इनकी एक्सपायरी डेट तेईस तारीख शाम को पक्की है। तेईस को नतीजा आएगा, एक दूसरे के कपड़े फाड़ देंगे। भाई और बहनों।